सनातर धर में दीपक जलाने की परंपरा प्राचीन काल से चलिया रही है। सुभता और माता लच्मी का प्रती दीपक को माना जाता है। कहा जाता है साम के समय घर के मुख के द्वार पर दीपक जलाने से घर में खुशाली आती है। देवी देवताओं का अधिर बात प्राप्त होता है। लेकिन दीपक से जुड़े को चमतकारी उपाय करने से जीवन में कई तरह के बदलाव भी देखने को मिलते हैं। तो चलिए आज हम आपको इस रिपोर्ट में बताते हैं कि अगर आप आर्थिक तंगी से परिशान हैं तो दीपक से जुड़े कौन से उपाय करिता कि आप परिशानियों से मुक्ति पा सकते हैं। दरसल युद्यक जोतिस पंडित कलकी राम बताते हैं कि सनातन धर में दीपक जलाना बहुत महत्तपूर्ण माना जाता है। आकसल लोग साम के समय अपने द्वार पर दीपक जलाते हैं। माननेता के मताबिक ऐसा करने से घर में मातल अच्मी का हखमन होता है। और सभी देवी देवता प्रसन्न होते हैं। ऐसी स्थती में दीपक से जोड़े कुछ खास उपाय करने से जीवन में आ रही तमान तरह की परिशानियों से मुक्ती भी मिलती है।